होनी जारी जिसका नाम है Firebolt Oracle होने जारी है, तो दोस्तों फायर बॉल्ट की और एक नई Android smartwatch लॉंच होने जारी है, जिसका नाम है Firebolt Oracle इससे पहले Firebolt की ड्रीम smartwatch भी Android smartwatch दी, इसके उपर भी हम और हाँ मैं यहाँ पर आपको बता दू इसका अन्बॉक्सिंग वीडियो आपको हमारे चैनल के पर सबसे पहले देखने को मिल जाएगा तो सबसक्राइब नहीं किया तो अभी काभी सबसक्राइब कर लो सबसे पहले मैं आपको बता दू कि यहाँ पर भी आपको 4G नैनो सीम का सपोर्ट जोय हो मिलने वाला है जिसके हिल से यहाँ पर आप कॉलिंग वगरा का मज़ा जोय हो ले सकते हो बात करते हैं डिस्प्ले की तो यहाँ पर आपको 1.96 इंचेस का LCD डिस्प्ले जोय हो देखने को मिल जाएगा जिसमें आपको 600 निट्स का पिक ब्राइटनेस देखने को मिल जाएगा साधी साथ 60 हार्ट का रिफ्रेश रेट मिलने वाला है मतलब दोस्तों टेच रिस्पॉंस वगरा ना काफी बढ़िया होने वाला है अभी बात करते हैं थोड़े इंटर्नल मैटर की तो यहाँ पर आपको 2GB की रैम 16GB का इंटर्नल स्टोरेज क्वाड कोर का प्रोसेसर रहने वाला है जैसे सेम हमें देखने को मिला था ड्रेम में लेकिन दोस्तों यहाँ पर डिफ् करते हो नो तो आराम से चार गंटे तो यह चलेगी तो दोस्तों जैसे के हमें पता यह एंडरॉइड स्मार्ट वाच है तो दोस्तों आप यहाँ पर प्ले स्टोर से चाहे जो मर्जी वह एप्लिकेशन या फिर गेम डाउनलोड कर सकते हो गूगल सूट यहाँ पर आप इं इस वाच की खास बात यह है कि यहाँ पर आपको मूबाइल असिसनेंट का फीचर मिलता है और ब्लूटूथ डाटा ट्रांसपर भी यहाँ पर हो सकता है बात करते हैं कि तो यहाँ पर आपको बहुत सारे स्ट्रैप्स और कलर मिला कि टोटल मिलाकर आठ ऑप्शन जो हो मिल वाले और यह जो पूरी स्मार्ट वाच है आपको बता देना चाहूंगा कि ड्रीम और और कल का कंपेरेजन वीडियो भी आको लांच के ही दिन हमारी चैनल के पर देखने को मिल जाएगा तो बहुत सब्सक्राइब करो चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करो तिल देन ब आप